दोस्तो आख छटा दिनराइट का और हम स्टार्ट कर रहे हैं काजा से हम जाएंगे किपबर और की मोनेस्ट्री जो की यहां से करीबन 13 किलोमेटर दूर है और धूब भी अच्छी खासी निकली हुई है लेकिन जो टैंपरेचर है अभी वो माइनस 5 के आसपास है और अभी जो टाइम हुआ है वो करीबन 9 बज रहे हैं तो चलिए देखते हैं कि किपबर विलेज और की मोनेस्टी देखने में कैसी है अभी ज़स दो किलोमेटर कवर हुए है और बर्फ स्टार्ट हो गई है यहाँ पर काफी सारी ब्लैक आइस है हार्ड आइस जमी हुए है और बाइक को यहाँ पर चलाना बहुत मुश्किल लग रहा है बाइक मेरी फिसल भी रही है हुआ है फ़य दिकार, दिकार दिकार! हाषै झाल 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 हёज बलाम आरंची आरंची, आरंची इडर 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 आग帆 कि यासके नहां परिदा नहां पर हुआ है का अगा है पिजः सो तो झिए जो ह audके करे दा जगेra एठ फिर आवाद सुड़ सिस्मागा अवाया आवाद सपी टेराओ अचर खुद़ एठाद लिए प्याद अगर्ण वैयराओ अच्छ ग्याद हुआ हुआट हुआ झाल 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 जाल झाल झाल तो जस्त हम पहुचने वाले हैं की मोनस्ती और जो यहां का नजारा है बहुत ही शानदार है चारो तरफ बरफ ही बरफ है और जहां पर भी नजर दोड़ाता हूं वहां पर बस बर्फ की सफेद चादर बिची हुई डिखती है और अब की मोनेश्ट्री यहां से अच्छी तरह दिखाई देने लग गई है तो थोड़ी ही दिर में हम की मोनेश्ट्री पहुच जाएंगे थोड़ा सा रास्ता जरूर खराब है पर जो यहां का व्यू है बहुत ही शान्दार है तो दोफ मा हम बहुत कए है शीव और स्थी अच्छी इस अमेजिक मैं कर दो और अब हम जा रहे हैं किबर विलेज जो की वर्ड का सेकंड हाइस्ट विलेज है और इसकी उचाई 14200 फीट है ये कीमियोनिस्ट्री से 6 किलोमेटर आगे पड़ेगा और यहाँ पर काफी सारी बर्फ जमी हुई है अराम से ही निकलना पड़ेगा कर दो कि अ कर दो करेंगी झाल जो बर्प्राड करेंगा कर दो कि जो विलेज रहे आगेगा ये किलुई का बड़ेगा